देखो यार, जब भी मास्टरिंग की बात आती है ना तो हमारे दिमाग में सिर्फ एक ही प्लगइन आता है, Izotope Ozone. पर अभी रिसेंटली कुछ टाइम पहले Ozone का नया वर्जन रिलीज़ हुआ है, Ozone 11। पहले सब 10 यूज़ कर रहे थे, तो अब देखना ये है कि 10 से 11 में कितना शिफ्ट किया हम लोगों ने। तो जो जो नए फीचर है सबको कवर करेंगे और देखेंगे कि भाई ये ख़रीदना वर्थ है भी कि नहीं। सबसे पहले बात करते हैं यूआई की। भाई यूआई इन्होंने बहुत ज़्यादा प्लीजिंग बना दिया पहले से। Ozone 10 का यूआई भी अच्छा था, पर अभी जो यूआई है वो ज़्यादा इजी टू यूज़ लगता है और हैंडी लगता है कि भाई चीज़ें बड़ी मिनिमलिस्टिक करके आपके हाथ में दे दी है। फॉर एग्जांपल अब इसके दो मोड हैं, एक हो गया एडवांस मोड कि भाई आपको छोटे छोटे ट्विक्स करने हैं, और एक हो गया उसको कह सकते हैं ईजी मोड कि भाई चार पांच बटन है गिनती के, उनको छेड़ लो, आपकी मास्टरिंग हो गई। पर अगर आप एडवांस यूज़र हैं तो आप इसके एडवांस मोड में जाओ, इसमें आपको जो भी इंटरनल प्रोसेसिंग हो रही है वो दिख जाएगी आराम से। तो अभी जो नए नए फीचर्स आए हैं उनकी बात कर लेते हैं, बाकी सबका तो हमें पता ही है। सबसे पहला जो नया टूल इसमें आता है वो है क्लैरिटी। अब क्लैरिटी क्या है, कहीं भी देखोगे तो बड़ी कन्फ्यूजन फैली हुई इसकी, कहीं सैचुरेशन कर रहा है, कहीं डिस्टोर्शन फैला रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। देखो अभी बहुत पहले ना एक प्लगइन आया था जिसका नाम है फ्रेश एयर। वो क्या है, पिंक नॉइज़ ऐड करता था हमारी मिक्स में, जिससे कि हमारी जो वोकल्स हैं या फिर कोई भी ट्रैक है वो ज़्यादा क्लियर साउंड करता था। सेम टेक्निक पे ये काम करता है, बस फ़र्क क्या है, ये मास्टरिंग के लिए बनाया गया है तो ये सटल इफेक्ट देता है। फ्रेश एयर क्या है, थोड़ा हार्शनेस दिखाता है, पर ये काफ़ी सटल रहता है, आपको ना पता नहीं चलेगा कि इसमें इतनी ज़्यादा ऐड किया, आपको बस ये पता चलेगा कि आपका जो ट्रैक है ना ये पहले से थोड़ा ज़्यादा क्लियर हो गया है और स्मूथनेस के साथ। आपका कोई ऐसा नहीं है कि भाई पीक टच कर गए हैं, आपका लिमिटिंग पावर क्रॉस हो गई है ना, बहुत आराम से आप अपने ट्रैक्स में, मास्टर ट्रैक में क्लैरिटी ला सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर हम चेक करें, अगर ये मेरा गिटार का साउंड है, अब मैं इसको एक बार बंद कर देता हूँ क्लैरिटी को, तो हमें क्या पता चलता है कि ट्रैक पहले से थोड़ा सा स्मूथ हो गया है, पर ऐसा नहीं है कि उसकी बॉडी चली गई है। तो ये बहुत अच्छा टूल साबित हो सकता है आपके मास्टरिंग के लिए कि आप बिना कोई डिटेल लूज़ किए सिर्फ हल्का सटल कुछ ऐड करें और आपके ट्रैक में क्लैरिटी आ जाए। तो अभी इसमें नया फीचर एक आया है कि अगर मान लो आपको मास्टरिंग करनी है, आपके पास मास्टरिंग के लिए ट्रैक आया है, पर आप चाहते हो कि आपके पास सेशन आए पूरा, सारी स्टेम्स आए, पर इस बार क्या हुआ है कि आपके पास ना पूरा रेंडर्ड एक सेशन आ गया है जिसमें कोई भी स्टेम्स नहीं, सिर्फ एक फाइल है, उसी को मास्टर करना है। अब आप चाहते हो उसमें आप वोकल कंट्रोल करना चाहते हो, तब आप कैसे करोगे? तब यहाँ पे ये स्टेम फोकस का फीचर काम आता है कि आप सिर्फ वोकल पे आपको EQ करना है तो वोकल सिलेक्ट करके वोकल पे EQ कर लिया।
पर यहीं अगर हम बात करें, ये फीचर कोई उतना ज़्यादा नया नहीं है, ये पहले भी था। फॉर एग्जांपल मास्टर रीबैलेंस, इसमें भी हम वोकल की गेन को कम ज़्यादा कर सकते थे, पर इसमें सिर्फ गेन को कम ज़्यादा कर सकते थे, EQ करने का कोई फीचर नहीं था। पर जब से स्टेम फोकस का फीचर आया तो हम इस पर कोई भी इफेक्ट लगा सकते हैं, सिर्फ वोकल पे या फिर सिर्फ बीट पे या फिर बेस पे। तो ये कुछ नया है, इसमें कुछ नया किया कि हम किसी भी एक पर्टिकुलर चीज़ पे, बीट पे, बेस पे या वोकल्स पे हम क्या कर सकते हैं, कोई भी इफेक्ट लगा सकते हैं, कंप्रेशन, EQ, saturation, जो भी करना है वो कर सकते हैं। तो इससे हमें थोड़ी सी फ्रीडम मिलती है। हाँ, पर ये फीचर यूज़ वहीं होगा जहाँ पर आपके पास एक सिंगल फुल रेंडर्ड सेशन आया है मिक्स का, स्टेम्स नहीं है। अगर स्टेम्स हैं तो फिर तो जो काम आपको यहाँ करना है वो आप मिक्स में से करेंगे तो ज़्यादा अच्छा काम करेगा। और नेक्स्ट फीचर जो नया आया है और जो मुझे लगता है कि भाई ये बहुत ज़रूरी फीचर होता है, ये हर टूल में होना चाहिए, डेल्टा का फीचर। दिखने में बहुत छोटा है पर काम का बहुत है। अगर मान लो आपने अपने ट्रैक पे कोई भी इफेक्ट लगाया है, फॉर एग्जांपल मैं EQ कर लेता हूँ, EQ खोल लेता हूँ। अब मान लो मैं EQ में ये यहाँ से मैंने बेल बढ़ा दी, ठीक है। अब मुझे नहीं पता है कितना असर कर रहा है EQ मेरे वोकल या फिर ट्रैक पे। तो डेल्टा का ऑप्शन क्या करेगा, मुझे जो भी अफेक्टेड सेक्शन है जिस पे इफेक्ट अप्लाई हुआ है सिर्फ वही सुनाएगा, बाकी सबको म्यूट कर देगा। तो ये इफेक्ट पड़ा है तुम्हारे स्टेम पर या फिर तुम्हारे वोकल पर या फिर तुम्हारी मिक्स पर ये नोब छेड़ने के बाद। और ज़्यादा खुशी की बात ये है, ये हर प्लगइन में अवेलेबल है, सभी प्लगइन्स में। तो आप ये देख पाओगे कि क्या इफेक्ट हुआ है कोई भी नोब छेड़ने के बाद। नेक्स्ट अपडेट हमें मिलता है मैक्सिमाइजर के अंदर अपवर्ड कंप्रेशन का। अपवर्ड कंप्रेशन क्या होता है, एक होता है डाउनवर्ड कंप्रेशन, जो बेसिक कंप्रेशन होता है कि भाई कोई भी आपके पास स्टेम आई, उसमें क्या होगा, आपका कंप्रेशन नीचे की तरफ लगेगा। पर अपवर्ड कंप्रेशन में क्या है, कंप्रेशन ऊपर की तरफ लगेगा। फॉर एग्जांपल आपका एक सेक्शन हाई है, एक लो है, तो अब आप चाहते हो इक्वल आ जाए, तो आप ये क्या करोगे, हाई वाले को आप ज़्यादा कंप्रेस करोगे ताकि वो इसके इक्वल आ जाए। तो अब अपवर्ड कंप्रेशन क्या करता है कि इसको छोड़ देता है जो ज़्यादा वॉल्यूम वाला पार्ट है, और इसको इफेक्ट करता है जिसकी वॉल्यूम कम है, तो इसकी वॉल्यूम को बढ़ा देगा, दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो अपवर्ड कंप्रेशन भी बहुत ज़्यादा जगह काम आता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर मैं दिखाऊँ, ये सिर्फ लोवेस्ट पार्ट पे काम करेगा, जो भी साउंड का लोवेस्ट पार्ट है ये सिर्फ उस पर काम करेगा। अब इसका जो एआई फीचर है, जो एआई की मदद से मास्टरिंग कर देता है, उसमें भी कुछ एनहेंसमेंट करी है जो कि मैं अभी दिखाता हूँ।
एक तो इन्होंने जो यूआई में इम्प्रूवमेंट की है वो पहले से बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। पहले आपको टोनल बैलेंस का प्लगइन अलग से खोलना पड़ता था, अब यहाँ पे डायरेक्ट सीधे ही आपको टोनल बैलेंस का प्लगइन दिख जाता है कि भाई आपके साउंड का टोनल बैलेंस कैसा, अगर बिगड़ा हुआ तो ये खुद ब खुद उसे ठीक कर देता है। एक चीज़ इन्होंने और ऐड की है, वोकल बैलेंसिंग। फॉर एग्जांपल आपके वोकल्स जो हैं उनका लेवल अगर अनबैलेंस्ड है मिक्स में, तो यहाँ पे एआई की मदद से इन्होंने इतने सारे जॉनरास को स्टडी कर लिया है, अब इस एआई को सीधा ही पता चल जाता है कि ये वोकल किस जॉनरा का है, तो उस हिसाब से उसकी वोकल बैलेंसिंग कर देता है। या तो आप खुद से कर लो या एआई से करवा लो, दोनों ही ऑप्शन अवेलेबल हैं और दोनों ही बहुत अच्छे हैं। एक इंपॉर्टेंट और लास्ट जो अपडेट है वो तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है इसका। जैसे कि पहले हमारे पास तीन ऑप्शन होते थे मिक्स में, स्टीरियो, मिड साइड और लेफ्ट राइट के। कि भाई स्टीरियो के भाई आपका एक स्टीरियो चैनल हो गया, एक मिड साइड चैनल हो गया और एक लेफ्ट राइट चैनल हो गया, जहाँ मिक्स करना वहाँ कर लो। अब इन्होंने ना एक ट्रांजिएंट सस्टेन का ऑप्शन भी दे दिया है। इसमें क्या है ना, आप अपने ट्रांजिएंट्स पर काम कर सकते हो। अब आपके हिसाब से ट्रांजिएंट क्या होते हैं, ट्रांजिएंट होते हैं आपकी किसी भी साउंड की डिटेल्स, जो भी डिटेल इन्फॉर्मेशन होती है ना साउंड में, वो होते हैं ट्रांजिएंट्स। अब आपको ट्रांजिएंट पे EQ करना है, कंप्रेशन करना है, जो करना है कर सकते हो, और बहुत ज़्यादा काम का फीचर, क्योंकि बहुत बार क्या होता है ना, हमारी मिक्स में ना कई बार डिटेल्स मिसिंग होती है, मिक्सिंग इंजीनियर की गलती हो गई या फिर कोई और भाई साउंड अच्छे यूज़ नहीं किए, तो उस सिचुएशन में ना आप ट्रैक की क्वालिटी को एक लेवल और ऊपर ले जा सकते हो इस ट्रांजिएंट के नोब से कि भाई सिर्फ ट्रांजिएंट पर ही इफेक्ट अप्लाई होगा और किसी चीज़ पर होगा ही नहीं। अगर आप EQ में जो भी छेड़खानी करोगे ना, वो सिर्फ ट्रांजिएंट को ही इफेक्ट करेगी और किसी चीज़ को इफेक्ट करेगी ही नहीं करेगी। तो ये सबसे बेस्ट चीज़ लगी मुझे कि भाई ट्रांजिएंट की तो ज़रूरत थी कि सिर्फ हम किसी एक पर्टिकुलर सेक्शन, इफेक्ट के सेक्शन पे, मतलब मैं हमेशा से चाहता था कि कोई भी इफेक्ट हो ना, कोई भी इफेक्ट मैं लगाऊं साउंड पे, तो वो पर्टिकुलर एक सेक्शन पे लगे साउंड के। फॉर एग्जांपल ट्रांजिएंट बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, क्योंकि उसके बाद ना, फॉर एग्जांपल मैं क्या बताऊं, अगर आपको वोकल आप सिंगिंग कर रहे हो, वर्ड्स तब क्लियर सुनेंगे जब आपके ट्रांजिएंट क्लियर होंगे। तो ट्रांजिएंट क्लियर है तो शब्द भी साफ सुनाई दे रहे हैं कि सिंगर क्या कहना चाहता है। तो ट्रांजिएंट का ये फ़ायदा होता है, अगर आप ट्रांजिएंट पे ही करोगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, आपके वोकल्स और ज़्यादा कट थ्रू कर पाएंगे सॉन्ग में से। तो फिलहाल Ozone 11 में इतने ही नए फीचर मिलते हैं, पर जितने भी फीचर दिए हैं सारे बहुत ज़्यादा काम के हैं और बहुत ज़्यादा एक्यूरेट हैं, बहुत ज़्यादा एक्यूरेटली काम करते हैं और साउंड में एक मैसिव इंप्रूवमेंट देते हैं काम करते टाइम। तो अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं या डेमो ट्राई करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके ट्राई करो और यार कमेंट में ज़रूर बताना कि सॉफ्टवेयर कैसा लगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ जो भी म्यूज़िक में इंटरेस्टेड हैं। तो चलिए दोस्तों, ओवर एंड आउट।